नमस्कार दोस्तों, मैं अक्षय आप सभी का SSC Adda247 पर स्वागत करता हूं। कैसे हैं आप सभी लोग? I hope कि आप सभी विद्यार्थी बहुत अच्छे होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं आज के अपने क्लास की। क्लास की शुरुआत करने से पहले एक बार सभी स्टूडेंट जितने भी लोग लाइव जुड़ चुके हैं, एक बार जल्दी से वीडियो के लिंक को कॉपी करें और जहां तक आपकी रीच है, जिस जिस ग्रुप में आप एक्टिव हैं, जहां तक आप इसे शेयर कर सकते हैं, एक बार जल्दी से शेयर कर दीजिए। <coughs> चलिए तो शुरुआत करते हैं क्लास की। रेडी ना आप सभी लोग? Good morning, very good morning. हम्म, बिल्कुल, अगर आप लोग बिल्कुल रेडी हैं तो हम क्लास की शुरुआत करेंगे, एक एक चीज पर डिटेल डिस्कशन करेंगे। आप सभी लोगों से कहूंगा 7 AM का रिमाइंड, चैनल को सब्सक्राइब करके 7 AM का रिमाइंडर सेट करें कि 7 AM maths की स्पेशल क्लास हो रही है। 7 AM maths की स्पेशल क्लास हो रही है और ये क्लास डेडिकेटेड है हमारे ऑल, जैसे अगर आप जीडी की तैयारी करें। अच्छा दोस्तों, आपने कभी एक चीज ऑब्जर्व किया है, जीडी में बेसिकली क्वेश्चंस रिपीट तो रिपीट, पेपर का आधे से ज्यादा पेपर रिपीट हो रहा है। आपने अगर ऑब्जर्व किया होगा, कुछ बच्चे हम्म, कुछ शिफ्ट में रेडी हैं। मैं आपको क्लास की शुरुआत करूं उससे पहले एक इंफॉर्मेशन शेयर कर देता हूं। आप लोगों ने ऑब्जर्व किया होगा, अगर आप पेपर का एनालिसिस कर रहे होंगे तो आपने बच्चों एक चीज देखी होगी कि अभी अगर आप लोग बताते हैं तो अच्छी बात है, नहीं बताते तो मैं आपको बताऊंगा कि एक शिफ्ट के पूरे के पूरे लगभग लगभग 70-80% क्वेश्चन सेकंड शिफ्ट में रिपीट हो गए। तो इस चीज का विशेष ध्यान रखें हम्म, कि जीडी में क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं बार-बार। तो जितने भी एनालिसिस आपको कराए गए हैं, जो भी एनालिसिस आपको कराए गए हैं, वो सारे एनालिसिस आप देख के जाएं। और मैथ महा, ठीक है, हाँ, और मॉर्निंग में आज जो मैं क्वेश्चंस कराने जा रहा हूं, ये सारे क्वेश्चंस आप लगा लीजिएगा। इससे आपको कम से कम एक बार प्रॉपर अंदाजा मिल जाएगा कि जीडी में क्या-क्या चीजें आ रही हैं। चलिए तो जल्दी से एक बार रेडी शुरुआत करते हैं। एक छोटी पहला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने बताइए। पहला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, आज मैं 20 तारीख से लेके 24 तारीख के सभी पेपर्स का डिस्कशन करूंगा। 20 तारीख से लेके 24 तारीख तक के सभी पेपर्स का कंप्लीट डिस्कशन मैं करूंगा आज की क्लास में। देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, X minus Y का तीस परसेंट एक्स प्लस वाई के बीस परसेंट के बराबर है, वाई एक्स का कितने प्रतिशत? ये क्वेश्चन बच्चे आपसे कहा गया है। आपसे कह रहा है कि y x minus y, x minus y का जो तीस प्रतिशत है, x minus Y का जो तीस प्रतिशत है किसके बराबर है? तीस प्रतिशत किसके बराबर है? X plus Y के बीस प्रतिशत के बराबर है, के बीस प्रतिशत के क्या है बच्चे? बराबर है। तो ये सौ और ये सौ कैंसिल, ये जीरो इस जीरो से कैंसिल कर देंगे, मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स माइनस का थ्री वाई बराबर कितना हो जाएगा? टू एक्स और प्लस का टू वाई। अब x को एक तरफ कर दो, y को, ये प्लस का टू एक्स इधर आएगा तो माइनस का हो जाएगा, three x minus two x कितना होगा? वन एक्स, यानी x भी कह सकते हैं। ये माइनस का इधर गया प्लस का हो गया तो three y plus two y five y. तो यहां से x upon Y कितना निकल कर आ गया? X upon Y निकल कर आ गया पांच अनुपाते एक। X और y का रेशियो कितना निकल कर आ गया? पांच अनुपाते एक, ये निकल कर आ चुका है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? अब एग्जामिनर आपसे क्या पूछ रहा है? एग्जामिनर आपसे पूछ रहा है y x का कितने प्रतिशत है, जो y है वो x का कितने प्रतिशत है, y x का कितने प्रतिशत है। जब भी एग्जामिनर आपसे पूछे, मैंने आपको पहले भी चीज सिखाई है कि जब भी एग्जामिनर बेटे आपसे पूछे P is what percent, ठीक है, P is what percent of Q, जो P है वो Q का कितने प्रतिशत है, P Q का कितने प्रतिशत, तुलना किससे हो रही है? Q से, जिससे तुलना करते कहां रखते हैं? डिनोमिनेटर में। P को कहां रखेंगे? न्यूमिनेटर में, इंटू क्या कर देंगे? हंड्रेड। ये करने का तरीका होता है, ये करने का कंप्लीट प्रोसेस होता है। बोलो हाँ या ना? कहोगे सर बिल्कुल। अब आपसे क्या कह रहा है, y x का कितने परसेंट है, प्रतिशत है, y x का कितने प्रतिशत, तुलना किससे हो रही है? X से, जिससे तुलना करते हैं कहां रखते हैं? डिनोमिनेटर में। Y को कहां रखेंगे? न्यूमिनेटर में, इंटू क्या कर देंगे? हंड्रेड। पांच से कैंसिल कर दो, कितना आएगा? बीस प्रतिशत है। कितना है? बीस प्रतिशत है। Y जो है वो x का बीस प्रतिशत है लाडलो, y x का बीस प्रतिशत है। रिकॉर्डिंग क्लास है क्या? अंजलि कुमारी का कहना है। अच्छा अंजलि बच्चे, टेल मी वन थिंग कि अगर रिकॉर्डेड नहीं हो, अगर रिकॉर्डेड है तो क्या आप नहीं पढ़ सकते हो क्या? रिकॉर्डेड जब अगर कोई टीचर रिकॉर्ड भी करता है तो क्या उसमें पढ़ाता नहीं क्या? बोलो। हम्म, चलिए बच्चे अगला क्वेश्चन बच्चों, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था, जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ट्राई कीजिए।
और मैंने आपसे कहा था कि डेसिमल का एक क्वेश्चन आएगा। चलिए देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है। इस क्वेश्चन को करने की ट्रिक क्या है, सबसे पहली चीज तो एक चीज देखिए, यहां पर कुछ वैल्यू डेसिमल से पहले हैं और बच्चे कुछ वैल्यू डेसिमल के बाद हैं। ध्यान से देखो, कुछ वैल्यू डेसिमल से पहले हैं बच्चे, कुछ वैल्यू डेसिमल के क्या है, बाद हैं। तो जो वैल्यू डेसिमल से पहले इनको एज it is add कर दो। छह, सात और छह, सात और छह कितना हो गया बेटे, तेरह। सात और छह कितना हो गया, तेरह। अब मैं बात करता हूं सेवन और फोर के ऊपर बार है, सेवन और फोर के ऊपर बार है तो seventy four upon ninety nine हो जाएगा। सेवन और फोर के ऊपर बार है तो ये हो जाएगा seventy four upon ninety nine plus three और टू के ऊपर बार है तो thirty two upon ninety nine, तो ये कितना हो जाएगा थर्टीन प्लस एलसीएम कितना आ गया नाइनटी नाइन, ऊपर कितना हो जाएगा चार और दो छह, चार और दो छह, सात और तीन कितना हो गया दस, इस तरीके से। लेकिन हमको आंसर इस फॉर्मेट पे देना ना बच्चे, हमको आंसर इस फॉर्मेट पे देना है, ठीक है। तो ये हो जाएगा तेरह प्लस निन्यानवे एक कम निन्यानवे और सात कितना हो गया एक सौ छह डिवाइडेड बाई निन्यानवे। देखो निन्यानवे एक कम निन्यानवे और सात कितना होगा एक सौ छह। अब हम ऐड करेंगे, तो जब हम ऐड करेंगे तो ये तेरह बेटे इससे जुड़ जाएगा, तो तेरह और एक कितना हो गया चौदह। अब देखो यहां पर नीचे डिनोमिनेटर में नाइन कितने बार है, क्योंकि सर डिनोमिनेटर में नाइन दो बार है, तो हम इसको लिखेंगे जीरो सेवन के ऊपर बार, फोर्टीन पॉइंट जीरो सेवन के ऊपर बार। कौन सा ऑप्शन है, कहोगे सर बी ऑप्शन है। फोर्टीन पॉइंट जीरो सेवन के ऊपर बार, फोर्टीन पॉइंट जीरो सेवन के ऊपर बार आ जाएगा, ठीक है, क्लियर है। फोर्टीन पॉइंट जीरो सेवन के ऊपर बच्चे क्या आ जाएगा, बार आ जाएगा, क्लियर है। किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है। बॉडमॉस के क्वेश्चंस आ रहे हैं हर शिफ्ट में। अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने करिए। ये क्वेश्चन लगभग लगभग बीस तारीख में भी आया, इक्कीस तारीख में भी आया और बाईस तारीख में भी आया, लगभग तीन शिफ्ट में, तीन, तीन शिफ्ट में नहीं, लगातार तीन दिन से ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है, ठीक है। बस डेटा थोड़ा बहुत चेंज कर रहे हैं, हर शिफ्ट में बेटे ये क्वेश्चन आ रहा है। क्वेश्चन करो, ए कार्य को पैंतालीस दिन में पूरा कर सकता है, बी नब्बे दिन में कर सकता है। यदि वे एक साथ कार्य करते तो कार्य का, तो का, एक साथ कार्य करते हैं दस, तो कार्य का दस दिनों में कितना पूरा हो जाएगा? अगर वे एक साथ कार्य करते तो दस दिन में कितना भाग कार्य पूरा हो जाएगा, ये आपसे पूछा गया। बहुत ध्यान से देखो, देखो देखो एक काम को कितने समय करता है? क्योंकि सर एक काम को 45 दिनों में करता है, एक कार्य को बेटे 45 दिनों में करता है। अच्छा मैं बी की बात करता हूं, बी काम को 90 दिनों में करता है, बी काम को 90 दिनों में करता है। सबसे पहले आप एलसीएम निकाल लो, कितना आएगा 90। कोई पूछे टोटल वर्क कितना है, 90। जो ए है 45 दिनों में 90 काम कर रहा है, एक दिन में दो काम करेगा। बी 90 दिन में 90 काम कर रहा है, एक दिन में एक कार्य करेगा। अच्छा दोनों मिलकर 10 दिनों तक कार्य करते हैं। भाई ए और बी दोनों मिलकर कितना काम कर रहे हैं, दो और एक तीन कार्य कर रहे हैं, 10 दिनों तक कार्य करते रहे तो 30 कार्य आपका पूरा हो गया, 30 कार्य आपका पूरा हो गया। बोलो भाई ए एक दिन में दो कार्य करता, बी एक दिन में एक कार्य करता, दोनों मिलकर तीन कार्य कर रहे हैं, 10 दिनों तक कार्य करते रहे, 30 कार्य बेटे आपका पूरा हो गया। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? अब आपसे कह रहा है कि जो 30 है 90 का कितने भाग है, पार्ट वैल्यू आपसे पूछी गई है। 30 90 का कितने भाग है, एक बटे तीन, तीस एकम तीस, तीस तिहाई नब्बे, एक बटे तीन भाग है, एक बटे तीन भाग है। बोलो है कि नहीं है? अच्छा उसने ये नहीं पूछा कि कितना भाग है, अच्छा कितना भाग है, वह एक बटे तीन भाग है। अगर कह देता कितने प्रतिशत भाग है, ये भी पूछा गया है कितने प्रतिशत भाग है, तो एक बटे तीन मल्टीप्लाइड बाई सौ और कर देते तो thirty three point three three percent कार्य आपका हो चुका है। तो दोनों चीजों के लिए पूर्णतया तैयार रहें, दोनों चीजों के लिए बेटे आप पूर्णतया तैयार रहें। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़े। अजय, सारे बच्चे बताएं यस सर क्लियर। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने आ चुका है, बताइए। यार आप लोग लाइक और शेयर नहीं कर रहे हैं, क्लास को लाइक और शेयर भी करते हुए चला करें तो हमें भी अच्छा लगा करे कि चलो भाई स्टूडेंट मेहनत कर रहे हैं, हम भी उनके साथ मेहनत करके उनका सिलेक्शन के लिए मेहनत कर। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन कह रहा है इसकी पूरी पीडीएफ आप मेरे टेलीग्राम से निकाल लीजिएगा, मैं डाल दूंगा। सत्रह हजार पांच सौ रुपए अंकित मूल्य वाली टेलीविजन को चौदह हजार रुपए में उपलब्ध है, तो कितने प्रतिशत की छूट दी जा रही है बताओ बेटे। भाई मार्क प्राइस कितनी है, मार्क प्राइस कितनी है? मार्क प्राइस है सत्रह हजार पांच सौ रुपए। मार्क प्राइस कितना है कहोगे सर मार्क प्राइस गुरुजी है सत्रह हजार पांच सौ रुपए, सत्रह हजार पांच सौ रुपए। अच्छा सेलिंग प्राइस कितना है? सेलिंग प्राइस बेटे कितना है? कहोगे सर गुरुजी सेलिंग प्राइस आपको दिया गया चौदह हजार रुपए। सत्रह हजार पांच सौ रुपए की चीज है और आप उसको चौदह हजार रुपए में बेच रहे हैं। कितने में बेच रहे हैं? चौदह हजार रुपए में। तो कितने का डिस्काउंट दे रहे हैं भाई? सत्रह हजार पांच सौ रुपए इसका मार्क प्राइस है और चौदह हजार रुपए में बेटे अगर आप बेच रहे हो तो कितने का डिस्काउंट है?
पैंतीस सौ रुपए का बेटे आपको डिस्काउंट दिया जा रहा है। कितने पर, कितने पर? सत्रह हजार पांच सौ पर, सत्रह हजार पांच सौ पर। तो बताओ सौ पर कितना आएगा, सौ पर कितना आएगा? तो सत्रह हजार पांच सौ पे, ठीक है, कैलकुलेट कर ले। तो पैंतीस सौ रुपए का बच्चे डिस्काउंट है, कितने पे? पैंतीस सौ रुपए का डिस्काउंट है, कैलकुलेट कर लो। ये दोनों जीरो इससे कैंसिल, ठीक है, और कैंसिल कर लो, कितनी बार जाएगा? लगभग लगभग कितनी बार गया, दो बार चला जाएगा। 175 से कैंसिल कर दो, दो बार गया। 20% का डिस्काउंट है। कितने का डिस्काउंट है? 20% का डिस्काउंट। दो पंचे दस, दो सत्ते चौदह, एक पंद्रह, दो एक कम दो एक तीन, बीस प्रतिशत का बच्चे आपको डिस्काउंट दिया जा रहा है। कितने का डिस्काउंट है? 20% का बच्चे आपको डिस्काउंट दिया जा रहा है। कोई डाउट तो नहीं है? चलिए, कोई डाउट तो नहीं है। और जितने भी बच्चे यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं, आप सभी के लिए तो आपको पता है संघर्ष सफल हो चुका है, ठीक है। हम्म, मैं अक्सर एक चीज कहता हूं, चलिए बताइए क्या होगा, ठीक है। श्री कृष्ण ने साफ कहा है कि कर्म तुम्हारा कल होगा। श्री कृष्ण ने साफ कहा है कि कर्म तुम्हारा कल होगा, और कर्म अगर सच्चाई है तो कर्म कहाँ निष्फल होगा, ये आज नहीं तो कल होगा। दोस्तों, अगर कर्म ईमानदारी से किया जाए, पढ़ाई ईमानदारी से की जाए, ये नहीं कि माता पिता को दिखाने के लिए आप पढ़ाई कर रहे हैं, तो डेफिनेटली आपको उसका रिजल्ट जरूर मिलेगा, आपका और इसका रिजल्ट जरूर मिलेगा। बताइए क्वेश्चन क्या कह रहा है? ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपाते चार है। एक तरफ कर दो ए और एक तरफ कर दो बी। ए और बी की वर्तमान आयु का अनुपात तीन अनुपाते चार है। मैंने कहा अच्छा ठीक है। अच्छा, दस वर्षों के बाद, दस वर्षों के बाद, दस वर्षों के बाद यह अनुपात कितना है? दस वर्षों के बाद कितना है? पांच अनुपाते छह है। दस वर्षों के बाद कितना है? पांच अनुपाते छह है। तो बताओ बी की वर्तमान आयु कितनी है? ठीक है, बी की वर्तमान आयु कितनी? अब देखो एक ही आयु, देखो प्रेजेंट में एक ही आयु तीन यूनिट है, अब कितनी है? पांच यूनिट है। एक ही आयु में कितने का इंक्रीज है? दो यूनिट का इंक्रीज है, है कि नहीं है? और बी की आयु पहले चार थी, अब छह हो गई। बी की आयु में भी दो यूनिट का इंक्रीज है। ध्यान से देखो, ए की आयु में दो यूनिट का इंक्रीज है, बी की आयु में भी दो यूनिट का इंक्रीज है, और कुल मिलाकर दस साल का इंक्रीज देखने को मिल रहा है। इसका मतलब मैं कह सकता हूं दो यूनिट की वैल्यू कितनी? दस साल, टेन ईयर, टेन ईयर। इसका मतलब एक यूनिट की वैल्यू कितनी है? फाइव ईयर, फाइव ईयर। तो आपसे क्या कह रहा है कि बी की वर्तमान आयु कितनी? चार यूनिट। बी की वर्तमान आयु कितनी? चार यूनिट। तो चार यूनिट की वैल्यू कितनी है? Twenty year, twenty years, twenty years. कौन सा ऑप्शन है? कहोगे सर बी ऑप्शन है। कौन सा ऑप्शन है? कहोगे सर बी ऑप्शन है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? कौन सा ऑप्शन है? कहोगे सर बी ऑप्शन है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? तो भाई कितना आ गया? बीस साल। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? क्लियर कि नहीं क्लियर? क्या आपको किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है?
क्या लाडलो किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है? क्या आपको किसी भी स्टेप पर कोई डाउट देखने को आ रहा है? नहीं। अगला क्वेश्चन बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, फास्ट करते हुए चलिए क्वेश्चन को। <coughs> सॉरी गाइस, जल्दी करिए। देखो ये देखो, एक नया कहते हैं वहां पर मैथ पढ़ाया जा रहा है, कौन कौन पढ़ने चलेगा, लप्पड़ मार के ना तुम्हारा मुंह तोड़ दे, ठीक है। क्यों? क्योंकि तुम खुद यहाँ पढ़ रहे हो, क्योंकि तुम्हें भी पता है कि कहाँ से क्या होना है, कहाँ पे कितना कंटेंट मिल रहा है। हम्म, और दूसरों को बरगलाने के लिए कुछ भी बोल दो। हम्म, जीनियस गर्ल, जीनियस बॉय, हाँ बहुत अच्छा है। खुद हम तो सनम डूबे थे, तुमको ले डूबेंगे, यही का, यही कहानी रह गई है ना। हम्म, जिसको भी पार्थ बैच लेना वो ले सकता है। नहीं मुझे खुद समझ में नहीं आता यार, तुम खुद यहाँ पे क्लासेस करते हो, दूसरे को कहते हो वहां पे जाके कर लो, क्यों क्यों <clears throat> क्या सोच के ऐसा करते हो कि मतलब खुद यहाँ पढ़ोगे और दूसरे से कहोगे वहां चले जाओ वहां चले जाओ। देखो P किसी कार्य को, P और Q मिलकर किसी कार्य को दो दिनों में करते हैं, ठीक है। Q और R मिलकर, Q और R मिलकर काम को चार दिनों में करते हैं। और हो सकता है कोई ये फेक आईडी हो, ये को ओरिजिनल आईडी भी ना हो बेटे, ये कोई गारंटी नहीं कि ओरिजिनल आईडी है। अच्छा, P और R मिलकर, P और R मिलकर इसी कार्य को बारह बटे पांच दिनों में करते हैं। सबसे पहले बेटे आप एलसीएम निकाल लो, कितना आएगा एलसीएम, कितना आएगा? दो चार बारह, तो दो चार और बारह का एलसीएम कितना आएगा? दो चार और बारह का एलसीएम कितना आएगा? बारह। दो चार और बारह का एलसीएम कितना आएगा? बारह। यानी कोई पूछे कि टोटल वर्क कितना है, कहोगे सर बारह यूनिट है। अब देखो, ठीक है, हमेशा न्यूमरेटर का देखो दो चार और बारह, हमेशा न्यूमरेटर का ही एलसीएम लेते हैं। P और Q दो दिन में बारह काम कर रहे हैं, एक दिन में छह कार्य करेंगे। Q और R चार दिन में बारह काम कर रहे हैं, एक दिन में तीन काम करेंगे। P और R बारह बटे पांच दिन में बारह काम कर रहे हैं, एक दिन में पांच कार्य करेंगे। अब आपको ये निकालना है कि तीनों मिलकर कितना काम कर रहे हैं, पी क्यू आर तीनों मिलकर कितना काम कर रहे हैं, छह तीन नौ पांच चौदह कार्य कर रहे हैं, करेक्ट है भाई? तीनों मिलकर कितना काम कर रहे हैं? अगर मैं बात करता हूं पी क्यू आर तीनों मिलकर कितना काम कर रहे हैं, छह तीन नौ और पांच चौदह कार्य कर रहे हैं, करेक्ट है? नहीं, देखो ध्यान से, यहां पर डबल पी है, डबल क्यू है और डबल आर है, मतलब two P two Q two R मिलकर चौदह काम कर रहे हैं, तो पी क्यू आर कितना करेंगे, चौदह बटे दो यानी सात कार्य करेंगे। अब जब हमको ये मालूम पड़ गया पी क्यू आर मिलकर सात कार्य कर रहे हैं, तीनों मिलकर सात यूनिट कार्य कर रहे हैं, कह रहा बताओ पी कितने समय करेगा। देखो अगर पी के बारे में निकालना तो क्यू और आर को हटा दो, क्यू और आर एक दिन में तीन कार्य करते हैं, तो पी कितना कार्य कर दे कि कुल कार्य सात हो जाए। देखो क्यू और आर, क्यू और आर मिलकर तीन कार्य करते हैं, पी कितना कार्य कर दे कि सात कार्य हो जाए। कहोगे सर चार, तभी तो चार और तीन सात होगा। कहोगे सर बिल्कुल बिल्कुल क्लियर है, कहोगे सर बिल्कुल। इसका मतलब ये पी एक दिन में चार कार्य कर रहा है, तो बारह कार्य कितने दिन में करेगा, तीन दिनों में। बारह कार्य कितने समय में करेगा, तीन दिनों में। बारह कार्य बेटे कितने समय में करेगा, तीन दिनों में। बारह कार्य कितने समय में करेगा, तीन दिनों में। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर, जल्दी से बताओ। यस सर क्लियर, ठीक है। आज की बात कोई नहीं कहेगा कि वहां चलो यहां चलो, ठीक है। हाँ चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, पाप लगता है दूसरे को गलत गाइडेंस देने में। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चों आपके सामने बॉडमॉस का क्वेश्चन है, बताइए कैसे करेंगे आप लोग इस क्वेश्चन को। हम्म रेलवे महापैक का, रेलवे महापैक लेना है तो बेटे आज ही ले लो, अभी भी मैं कह रहा हूं, नहीं तो प्राइस और बढ़ जाएगा, क्योंकि कल से रेलवे हम लोग स्टार्ट करने जा रहे हैं। अच्छा सुनो, यहां पर देखो, यहां पर अगर आप पूरा क्वेश्चन एक बार में देखोगे तो ये क्वेश्चन आपको डरा रहा होगा, बहुत बड़ा क्वेश्चन लग रहा होगा। नहीं, इस क्वेश्चन को तो छोटे छोटे टुकड़ों में काट दो। ये देखो इतना पार्ट अलग कर दो, फिर यहां से लेके यहां तक वाला पार्ट अलग कर दो, ठीक है, फिर यहां से लेके यहां तक वाला पार्ट अलग कर दो, यहां से लेके यहां तक वाला पार्ट अलग कर दो। तो ध्यान से देखो, हमेशा प्लस और माइनस से क्वेश्चन को अलग कर दिया करो। अब ये तीन क्वेश्चन हो गए अलग अलग, अब तीनों क्वेश्चन को सॉल्व करना आपके लिए काफी आसान हो जाएगा। अब आप यहां पर क्या लगाएंगे, BODMAS, B O D M A S, और बल्कि होता वी बॉडमॉस है, वेनाकुलम bar, bracket, small bracket, curly bracket, big bracket. O for क्या होता है, ऑफ, डिवाइड, मल्टीप्लाई, एडिशन। यहां पर क्या आ जाएगा बच्चे, ये आ जाएगा मल्टीप्लाई, ठीक है, ये आ जाएगा बच्चे मल्टीप्लाई, ये हो जाएगा एडिशन और ये हो गया सब्ट्रैक्शन। और इसको आप ऊपर से नीचे फॉलो कर लीजिएगा, यही नियम होता है। बोलो होता है कि नहीं होता है? ठीक है सर, मेरा पेपर हो गया, सब आपने जितना पढ़ाया सब आया है, किसी की औकात हो मैथ में गलत करके दिखा दे आपकी कृपा से। चलो thank you, thank you.
चलो बहुत बढ़िया, ऑल द बेस्ट बेटे, ठीक है। अब देखो पहले ऑफ सॉल्व करो तो 12 डिवाइडेड बाई चार तिहाई बारह, बारह को बारह से डिवाइड कर दो कितना आएगा एक प्लस। अब यहां पर देखो पहले आप डिवाइड करेंगे, डिवाइड और मल्टीप्लाई में पहले डिवाइड करते हैं, डिवाइड करो चार को, बारह को चार से डिवाइड कर दो कितना आएगा तीन, और फिर तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो नौ आ जाएगा माइनस। अब यहां पर देखो पहले डिवाइड करो, ग्यारह से डिवाइड कर दो कितनी बार जाएगा, ग्यारह चौको चवालीस, फिर दो से मल्टीप्लाई कर दोगे तो आठ हो जाएगा, ठीक है। नौ और एक दस, दस में से आठ गया कितना आएगा दो, तो दो बेटे क्या है करेक्ट आंसर है, दो बेटे क्या है करेक्ट आंसर है, बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर। दो बच्चे क्या है करेक्ट आंसर है, बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर। डन हो गया, हो गया सभी बच्चों को प्रॉपर समझ में आ गया। किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है, किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है। ये कॉन्फिडेंस होना चाहिए कि सर आ, मेरा स्टूडेंट है कमेंट में खुद लिख रहा है कि सर मैथ्स पढ़ के दे के आए हैं, औकात दो किसी का एक क्वेश्चन गलत करके दिखा दे, ठीक है। चलो बहुत ध्यान से देखो, यहां पर देखो क्वेश्चन को आपने तीन पार्ट्स में बांटा है, ठीक उसी प्रकार जैसे यहां पर इतना पार्ट अलग कर दो, इतना पार्ट अलग कर दो, और ये वाला पार्ट बेटे आप अलग कर दो, ये वाला पार्ट बेटे आप अलग कर दो। तो तीन पार्ट हैं, तीनों पार्ट्स को अलग अलग सॉल्व करो, कैलकुलेशन आपके लिए आसान होगी। देखो 48 को 8 से डिवाइड करो, आठ छंग अड़तालीस, फिर इसको सॉल्व करते हैं, पहले डिवाइड करो, जब डिवाइड करोगे तो 24 को 8 से डिवाइड किया, आठ त्रिक चौबीस, और फिर 3 से मल्टीप्लाई करेंगे माइनस, ठीक है। यहां पर बेटे क्या करोगे, पहले ऑफ को सॉल्व करोगे, डिवाइड और ऑफ में हम हमेशा ऑफ को पहले सॉल्व करते हैं, तो ये हो जाएगा कितना 10 डिवाइडेड बाई पांच दूनी दस, तो बच्चे ये कितना हो गया छह प्लस तीन त्रि की नौ माइनस दस को दस से डिवाइड करेंगे कितना आएगा एक आएगा, नौ छह पंद्रह माइनस एक कर दो कितना आएगा चौदह, नौ छह पंद्रह माइनस एक कर दो कितना आएगा बेटे चौदह, चौदह क्या है करेक्ट आंसर है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर। किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है तो 14 क्या है बच्चे करेक्ट आंसर है, 14 क्या है बच्चे करेक्ट आंसर है, बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर। 14 क्या है बच्चे करेक्ट आंसर है, किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है। अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। चलो बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ट्राई कीजिए। चलो अब बहुत ध्यान से देखो, मैंने क्या बोला, क्वेश्चन को ब्रेक कर दो, इतना पार्ट अलग कर दो, ठीक है, यहां से लेके इतना पार्ट अलग कर दो और यहां से लेके यहां तक वाला पार्ट अलग कर दो। ये तीन पार्ट हैं, तीनों पार्ट्स को बेटे आप अलग अलग कर दो और फिर क्वेश्चन को सॉल्व करो। कैसे? पहले डिवाइड करो, 57 उन्नीस तिया सत्तावन, तीन आ गया, फिर तीन का मल्टीप्लाई दो से कर देंगे, कितना आएगा छह, ठीक है, माइनस। अब यहां पर बेटे समझो 16 डिवाइड नहीं करेंगे, डिवाइड डिवाइडेड बाई चार का मतलब होता है एक बटे चार से मल्टीप्लाई कर दो, डिवाइडेड बाई दो का मतलब एक बटे दो से, चार गुणे दो कितना आठ, आठ दूनी सोलह, तो सॉल्व कर दिया कितना आएगा दो। देखो देखो डिवाइडेड बाई, डिवाइड का कोई कॉन्सेप्ट ही ना रखा करो अपने दिमाग में। डिवाइड बाई चार का मतलब है एक बटे चार से मल्टीप्लाई करना, डिवाइड बाई टू का मतलब बेटे एक बटे दो से मल्टीप्लाई करना। तो चार दूनी आठ, आठ से डिवाइड कर दो सोलह को, सोलह से आठ को कैंसिल, सोलह को आठ से कैंसिल कर दें, कितना आएगा दो आएगा। क्लियर। अब यहां पर देखो प्लस, यहां पर सॉल्व करो, कितनी बार गया ग्यारह अट्ठे अट्ठासी, आठ गुणे तीन कितना आएगा चौबीस, चौबीस ये आ गया। तो ये कितना होगा सोल, चौबीस और छह कितना होगा तीस, तीस में से दो गया कितना है अट्ठाईस, अट्ठाईस क्या है बेटे करेक्ट आंसर है, अट्ठाईस क्या है बेटे करेक्ट आंसर है। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? डन, बहुत अच्छे से चीजें क्लियर हो गई। क्या आपको किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है? क्या लाडलो किसी भी स्टेप पर कोई डाउट तो नहीं है? किसी भी स्टेप पर अगर है तो पूछ लो। चलिए वेरी गुड, नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन सेम आपके एग्जाम में आया था। साधारण ब्याज पर, साधारण ब्याज पर ऋण दिया गया, 20 वर्षों में स्वयं का 7 गुना हो रहा है, तो कितने वर्षों में स्वयं का 13 गुना होगा? अगर बच्चे सर रेलवे की वैकेंसी, रेलवे का चैनल, बिल्कुल हमने रेलवे अड्डा 24/7 ले आए बेटे आप लोग के लिए। रेलवे के लिए हम स्पेशल रेलवे के लिए ही पढ़ाएंगे, रेलवे अड्डा 24/7 पर कल से स्टार्ट कर रहे हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है ध्यान से देखो, साधारण ब्याज पर दी गई राशि 20 वर्षों में 7 गुनी हो रही, कितने वर्षों में 13 गुनी होगी? तो बच्चे देखो इसकी ट्रिक क्या होती है। पहला कॉन्सेप्ट क्या है कि आप यहां पर अप्लाई कर दो ये concept, T one upon T two किसके बराबर होगा, N one minus one upon N two minus one के बराबर होगा। T one upon T two किसके बराबर होगा, N one minus one upon N two minus one के बराबर होगा। तो टी वन कितना, 20 वर्षों में 7 गुना होता है, 20 वर्षों में 7 गुना हो रहा तो 7 माइनस एक। टी टू की वैल्यू बेटे आपको निकालनी, कितने गुना करना है, कितने गुना करना, 13 गुना, तो 13 माइनस एक।
तो 20 बटे टी टू इसके बराबर छह बटे बारह, छह दूनी बारह, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दें तो टी टू की वैल्यू 20 गुणे दो कितना हो गया, चालीस, फोर्टी ईयर, फोर्टी ईयर्स। कितना आएगा बेटे, फोर्टी ईयर्स, फोर्टी ईयर्स क्या है करेक्ट आंसर। अब देखो बाई चांस पेपर में अगर आपको ये याद नहीं आए तब क्या करोगे, मैं कहता हूं ये कर लिया आपने, वेल एंड गुड है, बहुत अच्छी बात है। बाई चांस पेपर में ये चीज आपको अगर याद नहीं आई तब कहां जाओगे, ठीक है। तो मेरा सहारा एक चीज और समझो, आपने किसी को एक रुपए दिए, उसने बीस, आपका बीस वर्षों के बाद आपने किसी को एक रुपए दिए, ये पैसा बीस वर्षों के बाद सात गुना हो गया, यानी सात रुपए हो गया। एक रुपए बीस वर्षों के बाद सात गुना हो गया, यानी छह रुपए बच्चे आपको एज अ इंटरेस्ट मिल रहा है। भाई एक रुपए बीस वर्षों में सात गुना हो रहा है, एक रुपए बीस वर्षों में सात गुना हो रहा है, यानी कितने रुपए ब्याज मिल रहा है, छह रुपए ब्याज मिल रहा है, कितने पर, बीस साल में। हमको क्या करना है, हमें कितना करना है, तेरह गुना करना है। तो तेरह गुना का मतलब होता है एक से तेरह कर दो। अगर हम किसी को एक रुपए दें तो वो हमें तेरह रुपए दे, यानी ब्याज के तौर पर कितना मिलना चाहिए, बारह रुपए। तो देखो कैसे करेंगे, ये छह से बारह जा रहे हैं, दो गुना है ना बेटे, अगर दो गुना है तो ये भी दो गुना होगा, बीस गुणे दो कितना है, चालीस साल। आप समझ में आया? ठीक है, समझ में आ गया, समझ में आ गया। इनकेस पेपर में कोई अगर ये फॉर्मूला याद ना आए तो आप इस तरीके से क्वेश्चन कर लीजिएगा, पर छोड़िएगा नहीं, ठीक है, छोड़िएगा नहीं किसी भी कंडीशन में, किसी भी कंडीशन में बेटे आप क्वेश्चन को छोड़िएगा नहीं। चलिए क्लियर हो गया, आगे बढ़े नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन सेम टू सेम बेटे आपके एग्जाम में ये आया था। चलिए क्वेश्चन कह रहा है चाय के मूल्य में 20% की वृद्धि हुई, चाय के मूल्य में 20% की वृद्धि हुई, एक परिवार अपनी खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी चाहिए ताकि खर्च में केवल 2% की वृद्धि हो। कह रहा है बेटे अगर आपको पार्थ बैच लेना है, हम्म, जिसको भी पार्थ बैच लेना है ले लो। चलिए हो गया, हो गया लाडलो, हो गया।
ध्यान से देखो क्वेश्चन क्या कह रहा है, चाय के मूल्य में 20% की वृद्धि होती है। भाई देखो इस क्वेश्चन करने की ट्रिक क्या, अब मैं आपको समझाता हूं। देखो चाय के मूल्य में 20% की वृद्धि हो रही है, यानी अगर चाय की कीमत पहले 100 रुपए प्रति किलो 100 रुपए थी तो अब 20% बढ़ गई, यानी 120 रुपए हो गई। चाय की कीमत पहले 100 थी, 20% बढ़ गई, कीमत 20% बढ़ गई। भाई कीमत 20% बढ़ने का मतलब है कि खर्च आपका 20% बढ़ गया, यही तो चीज है। मैं कहता हूं पहले आप चीनी चाय के लिए चाय के लिए 100 रुपए खर्च कर रहे हैं तो कीमत में 20% की वृद्धि हो रही, इसका मतलब खर्च भी आपका 20% बढ़ गया, यानी खर्च अब आपका 120 हो गया। क्लियर है? कहोगे सर बिल्कुल। एक परिवार अपनी खपत में कितने प्रतिशत की कमी करनी चाहिए कि खर्च में केवल 2% की वृद्धि हो? कह रहा है कि खर्च केवल 2% बढ़े, खर्च केवल 2% बढ़े, यानी खर्च केवल 100 से बढ़कर 102 हो पाए। खर्च बेटे 100 से बढ़कर 102 हो पाएगा केवल। खर्च पहले 100 था, अब कितना होगा वो आपको पता, सरकारी नौकरी तो है नहीं। कीमत क्या हुई, 100 से बढ़कर 120 हो गई, लेकिन जेब आपकी केवल 102 तक अलाउ करती है कि हम केवल 102 रुपए ही खर्च कर सकते हैं। बोलो यस या नो। इसका मतलब आपको अपनी खपत कम करनी पड़ेगी। कितनी कम करनी पड़ेगी? अब आपको अपने अपने खर्च को 120 से घटाकर 102 लाना है, यानी कमी करनी पड़ रही। कितने कमी करनी पड़ रही? 18 की कमी करनी पड़ रही। कितने पर? 120 पर। तो बताओ 100 पर कितना आएगा? सिंपली कैलकुलेट करो, ये इससे कैंसिल, छह त्रिक अठारह, छह दूनी बारह, दो से कैंसिल कर दो कितनी बार? पांच बार, पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत कितना आएगा बेटे? पंद्रह प्रतिशत आएगा, पंद्रह प्रतिशत। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? Fifteen percent. Sorry guys, क्या हो गया? हम्म, चलो क्लियर हो गया, क्लियर हो गया, very good very good. Next question आपके सामने, बताइए ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में आया था, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, जल्दी से ट्राई कीजिए, जल्दी से बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक ट्रेन आठ सेकेंड में, ठीक है, एक ट्रेन आठ सेकेंड में दो सौ चौसठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म के पास खड़े व्यक्ति को पार करती है, या ट्रेन बीस सेकेंड में प्लेटफॉर्म को पार करती है, तो ट्रेन की लंबाई और गति कितनी है? ट्रेन की लंबाई और गति कितनी है बताओ। देखो ये ट्रेन इधर जा रही है, सुनो ध्यान से क्वेश्चन कैसे करोगे। ये एक ट्रेन है, ये एक ट्रेन है, इसकी लंबाई टी मीटर है। मान लो ये ट्रेन आगे बढ़ती, इस ट्रेन को पहले ये ट्रेन इस पर्सन को पार करती है, पहली पहले ये ट्रेन इस पर्सन को पार करती, कितनी देर में पार कर लेती है? मात्र और मात्र आठ सेकंड में इस पर्सन को पार कर लेती, आठ सेकंड में, आठ सेकंड में पहले ये ट्रेन इस पर्सन को पार करती है। ये आप हो, है कि नहीं? देखो मुस्कुरा रहा है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, यही ट्रेन आगे बढ़ती है और आगे इसको प्लेटफॉर्म मिलता है, कितना बड़ा? दो सौ चौसठ मीटर लंबा प्लेटफॉर्म मिलता है, दो सौ चौसठ मीटर लंबा प्लेटफॉर्म मिलता है। पहले फिर ये दो सौ चौसठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को पार करती, कितनी देर में? मात्र बीस सेकंड में, बीस सेकंड में, बीस सेकंड में। तो ट्रेन की लंबाई और गति कितनी है? ट्रेन की लंबाई और गति कितनी, ये आपसे पूछा गया। देखो आपको पता है बच्चे, पहले ट्रेन किसको पार कर रही? पर्सन को। आपको पता, देखो इस क्वेश्चन करने की ट्रिक है, जब भी कोई ट्रेन किसी पर्सन को पार करती, मैंने आपको जब भी ट्रेन पढ़ाया है सबसे पहले यही चीज सिखाई कि सबसे पहले ये देखा करो ट्रेन किसको पार कर रही है, उसी के अकॉर्डिंग बच्चे आपकी डिस्टेंस डिपेंड करती है, डिस्टेंस उसी पर डिपेंड। पहले ट्रेन किसको पार कर रही? पर्सन को। और आपको पता है जब कोई ट्रेन किसी पर्सन को पार करती है कितना डिस्टेंस कवर करती है? जितना ट्रेन की अपनी लेंथ है, तो टी मीटर। तो टी मीटर की दूरी तय करने के लिए उसे आठ सेकंड का समय लगता है। अच्छा आगे बढ़ते हैं। अब ट्रेन किसको पार करी? टी प्लस दो सौ चौसठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को। अब ट्रेन पार कर रही टी प्लस दो सौ चौसठ मीटर लंबे प्लेटफॉर्म को, तो यहां पर कितना समय लग रहा है भाई? देखो जब कोई ट्रेन किसी प्लेटफॉर्म को पार करती कितना डिस्टेंस कवर करती? ट्रेन की लेंथ प्लस प्लेटफॉर्म की लेंथ। यहां पर आपको कितना समय लग रहा है? बीस सेकेंड। अब देखो टी मीटर की दूरी तय करने के लिए आठ सेकेंड और टी प्लस दो सौ चौसठ मीटर की दूरी तय करने के लिए बीस सेकेंड, यानी समय आपका कितना बढ़ गया? बारह सेकेंड बढ़ रहा है। कितना बढ़ रहा है? बारह सेकेंड बेटे बढ़ रहा है। कितना बढ़ रहा है? बारह सेकेंड बढ़ रहा है। क्यों बढ़ रहा है? देखो टाइम आठ से बढ़कर बीस हो गया, बारह सेकेंड बढ़ गया। क्यों? क्योंकि यहां पर आप दो सौ चौसठ मीटर एक्स्ट्रा कवर कर रहे हैं। तो आपकी स्पीड कितनी हो गई? स्पीड कितनी आ गई? तो दो सौ चौसठ मीटर की दूरी तय कर रहे हैं कितनी देर में? बारह सेकेंड में। तो बारह दूनी चौबीस, दो बच्चा बारह दूनी चौबीस, बाईस मीटर पर सेकेंड, बाईस मीटर पर सेकेंड बच्चे आपकी स्पीड है। अब आपको पता है जब कोई ट्रेन किसी पर्सन, अब ट्रेन की लेंथ कितनी है, ये बाईस मीटर पर सेकेंड आपकी स्पीड आ गई। आपको पता है जब कोई ट्रेन, ट्रेन की जितनी लेंथ है, ट्रेन की लेंथ कितनी टी मीटर, और ट्रेन की जितनी लेंथ है उतनी दूरी तय करने के लिए, ट्रेन की बेटे जितनी लेंथ है उतनी दूरी तय करने के लिए ट्रेन आठ सेकंड का समय लेती है। ट्रेन की जितनी लेंथ है उतनी दूरी तय करने के लिए ट्रेन आठ सेकंड का समय लेती है। तो ट्रेन की लेंथ कितनी है? बाईस गुणे आठ, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह, एक सत्रह, one seventy six metre, one seventy six metre, one seventy six metre, one seventy six metre. बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? 176 मीटर क्या है करेक्ट आंसर? किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है आप पूछ सकते हैं। 176 मीटर क्या है करेक्ट आंसर? बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? यार आप लोग लाइक और शेयर बिल्कुल नहीं करते हैं, ठीक है, चाहे जितनी मेहनत करते रहो आप लोगों के लिए, डजेंट मैटर सर, हम नहीं करेंगे, आप कुछ भी कर लो। अगला क्वेश्चन बच्चे जो आपके एग्जाम में आया था वो ये था, करो। अगर लाइक और शेयर भी करते हुए चलोगे, देखो ये एक बच्चा आया रिकॉर्डेड वाला, कहाँ थे यार, मतलब इतने तेजस्वी लोग कहाँ से आते हैं? मुझे कई बार लगता है यार कि मतलब क्या कर रहे हैं, ठीक है। अगर आपको रिकॉर्डेड ही लिखना है तो मैं रिकॉर्ड करके ही दे दिया करूं यार, कम से कम बोलोगे तो अच्छा तो लगेगा <laughs> कि रिकॉर्डेड को रिकॉर्डेड बोल रहे हो, यहाँ पर लाइव को रिकॉर्डेड बोल देते हो। अगला क्वेश्चन, एक पाइप एक टंकी को 30 मिनट में 30 घंटे में भरता है, टंकी की तली में रिसाव के कारण कितना 50 घंटे में भरता है, तो रिसाव के कारण पूरी भरी टंकी खाली करने में कितना समय लगेगा? जैसे पहले समझो उसने कहा क्या कि एक टैंक है बेटे, अभी भी रिवाइज कर लो जितने लोगों का एग्जाम है, नहीं तो फिर बैठना और यही क्वेश्चंस फिर आएंगे, क्योंकि आप भी देख रहे हो जीडी में बहुत सारे क्वेश्चन रिपीट कर रहे हैं, डेटा तक नहीं चेंज कर रहे हैं, ये इस लेवल पे चीजें रिपीट हो रही हैं। ये ए है, मान लो पाइप ए किसी टंकी को, पाइप ए बेटे किसी भी टंकी को 30 मिनट में 30 घंटे में भरता है, पाइप ए टंकी को 30 घंटे में भरता है। और मैं आपको एक चीज कहना चाहता हूं, अभी भी देख लो, अभी भी रिवाइज कर लो, नहीं तो फिर आप भी देख रहे हो कि पेपर बार बार रिपीट कर रहा है, क्वेश्चन सारे रिपीट कर रहे हैं। कोई बड़ी बात नहीं कि कल के पेपर में मैं दोबारा ये क्वेश्चन आपको डिस्कस कर दूं, अगर पेपर में रिपीट होगा तो दोबारा मैं ये क्वेश्चन आपको डिस्कस करूंगा, ठीक है। यहां पर देखो बी, ये बी है, रिसाव, रिसाव को मैंने बी नाम दे दिया। अब देखो होता क्या कि ए भर रहा है, बी रिसाव खाली कर रहा है, जिस कारण से पता 50 घंटे लगते हैं। ए भर रहा है, ए भर रहा है और बी रिसाव खाली कर रहा है, जिस कारण से 50 घंटे का समय लगता है, 50 घंटे का समय लगता है। एलसीएम कितना आएगा, 150। ए जो है वो 30 घंटे में 150 लीटर भर रहा है, एक घंटे में 5 लीटर भरेगा। ए माइनस बी करने 50 घंटे में 150 लीटर भर रहा है, एक घंटे में 3 लीटर भरेगा, ठीक है। ए जो है, ए 30 घंटे में 150 लीटर भर रहा है, एक घंटे में 5 लीटर भरेगा। ए माइनस बी करने 50 घंटे में 150 लीटर भर रहा है, एक घंटे में 3 लीटर भरेगा। बोलो क्लियर कि नहीं? अब मैं ए की बात करता हूं, ए 5 भर रहा है, बी कितना खाली कर दे, बी कितना खाली कर दे कि केवल 3 बचे। ए 5 भरता है, बी कितना खाली कर दे कि 3 बचे। कहोगे सर 2, भाई 2 खाली करेगा तभी तो 3 बचेगा, तो बस 2 से डिवाइड कर दो, कितना आएगा 75 आवर्स, 75 आवर्स।
75 आवर्स। कौन सा ऑप्शन है? डी ऑप्शन है, 75 आवर्स यानी डी ऑप्शन। क्लियर है? गुरुजी आप बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, आपकी चार दिन से लगातार देख रहा हूँ सारे क्वेश्चन के आंसर बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, ट्राई कीजिए, क्या ये क्वेश्चन आपसे बनेगा? ट्राई कीजिए, क्या ये क्वेश्चन आपसे बनेगा? हम्म, इस क्लास को अक्षय मैथ्स गुरु टेलीग्राम पर भी शेयर कर दो, मैंने खुद भी नहीं शेयर किया मैंने अपने टेलीग्राम पर। चलिए बताइए क्या होगा। 200 मीटर लंबी दो ट्रेन, पढ़ो, बताओ क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। चलिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन बेटे क्या कह रहा है, 200 मीटर लंबी दो ट्रेन विपरीत दिशा में चल रही, वे 10 सेकंड में एक दूसरे को पार करती हैं। पहले ट्रेन की गति 90 किलोमीटर प्रति घंटे है, तो दूसरे ट्रेन की गति क्या होगी? देखो ये ट्रेन इधर से आ रही है, देन दूसरी ट्रेन इधर से आ रही है, दोनों की लंबाई कितनी है? 200 मीटर। ये ट्रेन इधर से आ रही है, इसकी लंबाई 200 मीटर है और इसकी लंबाई भी 200 मीटर। अब आपको पता है जब एक ट्रेन दूसरी ट्रेन को पार करती कितना डिस्टेंस कवर करती है, दोनों की लंबाई का योग 400 मीटर की डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी। अच्छा, अब पहले की स्पीड कितनी है? 90 किलोमीटर प्रति घंटे। अच्छा, दूसरे की स्पीड मैंने मान ली एक्स किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक है। आपको पता है जब दो ऑब्जेक्ट अपोजिट जाते हैं तो स्पीड क्या होती है, परस्पर जुड़ जाती है। अब आपको बिल्कुल बेसिक फॉर्मूला लगाना है, स्पीड किसके बराबर होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम के। बिल्कुल बेसिक से चलना है। आपको पता है जब दो ऑब्जेक्ट अपोजिट जाएंगे तो स्पीड क्या होगी, जुड़ जाएगी। तो 90 प्लस एक्स, ये कितना हो गया, पांच बटे अट्ठारह से और मल्टीप्लाई कर दो, बराबर कितना होगा 200 और 200 कितना हो गया 400। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? क्लियर हो गया। ये देखो 5 से कैंसिल कर दो, कितनी बार जाएगा, 5 से कैंसिल दो, अच्छा 10 सेकंड का समय लग रहा है, डिस्टेंस अपॉन टाइम कितना लग रहा है 10 सेकंड। ये इससे कैंसिल, 5 से कैंसिल कर दो 8 बार, ठीक है। तो यहां से बच्चे अगर मैं सॉल्व करता हूं तो 90 प्लस एक्स बराबर, ये इधर जाके मल्टीप्लाई हो गया 144, तो x की वैल्यू कितनी है चार, 54 kilometre per hour, 54 kilometre per hour, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन था बेटे, बहुत सिंपल क्वेश्चन था। हम्म, लेकिन टेबल तो याद होने चाहिए ना बच्चे, टेबल आपने याद नहीं किए हैं। टेबल हम्म, आपने याद नहीं किया। अगला क्वेश्चन बच्चों, ये क्वेश्चन आपके सामने आया था। क्वेश्चन कह रहा है गोले की त्रिज्या में 50% की वृद्धि हुई तो पृष्ठीय क्षेत्रफल में कितने परसेंट की वृद्धि होगी। अच्छा आपको बता दें, गोले में आयतन में वृद्धि पूछी और पृष्ठीय क्षेत्रफल दोनों में पूछा है बेटे, तो ध्यान से करिएगा। देखो ये एक गोला है, ये इसकी रेडियस है, ध्यान से समझो। इसका पृष्ठ, टोटल सरफेस एरिया या सरफेस एरिया जो भी कहना चाहते हैं फोर पाई आर स्क्वायर होता है, और वॉल्यूम क्या होता है four by three pi R cube होता है। ध्यान से समझते हुए चलेगा। देखो अगर इसमें दोनों क्वेश्चन पूछे गए, टोटल सरफेस एरिया पर भी पूछा गया और वॉल्यूम पर भी पूछा गया है कि अगर रेडियस 50% बढ़ा दें तो वॉल्यूम कितना इंक्रीज करेगा और रेडियस 50% बढ़ा दे तो टोटल सरफेस एरिया कितना इंक्रीज करेगा। देखो पहली चीज तो ये समझा करो कि ये जो फोर पाई लिखा ये कांस्टेंट वैल्यू है, आपका इंक्रीज डिक्रीज कभी भर फोर बाई थ्री पाई ये लिखा है, ये कांस्टेंट वैल्यू है, इसका कोई मतलब नहीं है। आपका इंक्रीज और डिक्रीज केवल और केवल रेडियस पे डिपेंड करता है। अब रेडियस कितना इंक्रीज कर रहे हैं, पचास प्रतिशत। पचास प्रतिशत का मतलब क्या होता है, पचास प्रतिशत का मतलब होता है एक बटे दो। पहले दो थी, एक बढ़ गई, कितनी हो गई, तीन हो गई, तो दोबारा भी दो से बढ़कर कितना होगा, तीन होगा, यानी दो साल में कितना होगा, चार से बढ़कर नौ हो गया। तो कितने का इंक्रीज है, पांच का इंक्रीज है, कितने पे, चार पर। तो बताओ सौ पर कितना होगा। सिंपल सा सॉल्व कर लो, चार से कैंसिल कर दो, कितना है पच्चीस बार पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस percent total surface area increase करेगा। अब ये तो हो गया टोटल सरफेस एरिया। अगर वॉल्यूम होता तो क्या करते बेटे, वॉल्यूम होता तो क्या करते, दो से तीन, दो से तीन और एक बार अगेन दो से तीन, यानी आठ से बढ़कर सत्ताईस, आठ से बढ़कर क्या करते, सत्ताईस कर देते। तो दोनों ही क्वेश्चन मतलब टोटल सरफेस एरिया पर भी क्वेश्चन आया और वॉल्यूम पर भी आया है, तो ध्यान से लगाइएगा दोनों। अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर, ट्राई कीजिए जल्दी से। और एक बार सारे बच्चे जितने भी लोग यहाँ पर लाइव हैं एक बार अटेंडेंस लगाएं, अटेंडेंस लगाओ सारे बच्चे, एक बार जल्दी से अटेंडेंस लगाओ, कमेंट में लिखो प्रेजेंट सर, और जितने लोगों ने लाइक नहीं किया एक बार जल्दी से लाइक करो। क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक राशि नब्बे हजार रुपए की अस्सी प्रतिशत वार्षिक दर के लिए अर्धवार्षिक रूप से दिया गया, तो ब्याज ज्ञात कीजिए। ये ऑप्शन गलत है, यहाँ पर गड़बड़ गड़बड़ ऑप्शन लिखे हैं इसमें। चलो जल्दी से बताओ, एक साल के लिए अर्धवार्षिक दिया जा रहा है बेटे, जल्दी से बताओ क्या आएगा। एक साल के लिए अर्धवार्षिक दिया जा रहा है, अस्सी परसेंट है। अच्छा आज एक बात बताओ, रेट कितना हो जाएगा अगर बच्चे मैं ध्यान से देखूं, अगर अस्सी परसेंट बेटे आपकी रेट है, अस्सी परसेंट बच्चे आपकी रेट है ईयरली, तो हाफ ईयरली कितनी होगी, फोर्टी परसेंट होगी।
फोर्टी परसेंट होगी। और टाइम कितना है, वन ईयर है, वन ईयर है, तो वन ईयर का मतलब होता है दो हाफ ईयरली, दो हाफ ईयरली, दो हाफ ईयरली, दो हाफ ईयरली। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? अब आप प्रिंसिपल वैल्यू बना लो, कितना आएगा, नौ हजार, नब्बे हजार, ये आपको दिया गया। अब आप दो हाफ ईयरली बना लो बच्चे, कितना आएगा, चालीस परसेंट कितना आएगा जल्दी से बताओ, चालीस प्रतिशत निकाल लो कितना आएगा। पहले चालीस परसेंट आपको मिलेगा, कितना मिलेगा, जीरो से जीरो कैंसिल कर दो, चालीस परसेंट का मतलब दो जीरो कैंसिल कर दो, नौ चौको छत्तीस, ठीक है, छत्तीस कितना आएगा, छत्तीस हजार, छत्तीस हजार, छत्तीस हजार मिलेगा बेटे। देखो निकल, देखो चालीस परसेंट निकाल लो कितना आएगा, ठीक है, चालीस परसेंट निकालो बेटे कितना आएगा, तो दो जीरो कैंसिल कर दो परसेंटेज से, तो नौ चौको छत्तीस, आगे तीन जीरो और लग जाएंगे। अच्छा दूसरे साल भी अगेन आपको चालीस परसेंट मिलेगा, यानी कितना मिलेगा, छत्तीस हजार रुपए मिलेगा। जब आप दूसरे साल जाओगे तो पहले साल के ब्याज पर ब्याज, ठीक है, अगेन कितना मिलेगा, छत्तीस गुणे चार कर दो कितना आएगा, एक सौ चवालीस, और आगे दो, चौदह हजार चार सौ रुपए। सबको ऐड कर दो, बताओ कितना आ रहा है, सबको ऐड करो तो छत्तीस और छत्तीस कितना होगा, बहत्तर। देखो छत्तीस और छत्तीस कितना होगा, बहत्तर, बहत्तर और दस कितना हो गया, बयासी, और दो कितना, चौरासी, चौरासी हजार चार सौ, ठीक है, चौरासी, बहत्तर और ठीक है, यही तो हो जाएगा बच्चे, बहत्तर हजार हो गया, बहत्तर और दस कितना हो गया, छियासी, forty six thousand four hundred, छियासी हजार चार सौ आएगा बेटे। कितना आएगा, छियासी हजार चार सौ, कितना आएगा, छियासी हजार चार सौ, ये आएगा बेटे छियासी हजार चार सौ। क्या है, करेक्ट आंसर है, छियासी हजार चार सौ क्या है बेटे, करेक्ट आंसर। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? छियासी हजार चार सौ क्या है बेटे, करेक्ट आंसर। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? क्या आपको किसी भी स्टेप पर कोई डाउट है? जल्दी से बताओ। छियासी हजार चार सौ आएगा बेटे। अगला क्वेश्चन बच्चों ये आपके सामने आया था एग्जाम में, बताइए क्या होगा। पा, पांच व्यक्तियों की औसत आयु बयालीस वर्ष है, एक समूह में दूसरे समूह में आठ व्यक्ति जिनकी औसत आयु कितनी, इक्यासी वर्ष है। दोनों समूह को मिलाया जाए तो सभी व्यक्तियों की औसत आयु कितनी होगी? सभी व्यक्तियों की औसत आयु कितनी? देखो देखो पहले कितने व्यक्ति, क्योंकि सर यहां पर पहले में पांच व्यक्ति हैं और इन पांच व्यक्तियों की औसत आयु कितनी, बयालीस साल है, फोर्टी टू ईयर है। मैंने कहा अच्छा अच्छा, आठ व्यक्ति और हैं जिनकी औसत दूसरे समूह में जिनकी औसत आयु कितनी, इक्यावन ईयर है, इक्यावन ईयर है। मैंने कहा अच्छा, आपसे कह रहा कि पूरे समूह की औसत आयु कितनी होगी। अब देखो इस क्वेश्चन को करने की ट्रिक क्या है, इस क्वेश्चन को करने की ट्रिक क्या है, क्या है ट्रिक बेटे इस क्वेश्चन को करने की। देखो मैं, आप अपनी मर्जी से कोई भी एक एवरेज वैल्यू लेट कर सकते हो, कोई भी, कोई भी एक एवरेज वैल्यू लेट कर सकते हो, आपका आंसर सही आएगा, लेकिन कुछ ऐसा लेट करो जिससे कैलकुलेशन आसान हो। तो मैंने क्या किया, मैंने मान लिया एवरेज कितना है, 60 है। मैंने अपनी तरफ से एवरेज 60 मान लिया। क्या ये करेक्ट है? नहीं। अब हम इसको करेक्ट करेंगे कैसे, ध्यान से देखो। यहां पर देखो एवरेज से कितना एक्स्ट्रा है, यहां पर एवरेज से कितना एक्स्ट्रा है, देखो 21 एक्स्ट्रा है। देखो यहां पर 81 है, मैंने एवरेज 60 माना, कितना एक्स्ट्रा है? क्योंकि सर 11 एक्स्ट्रा है, सॉरी 21 एक्स्ट्रा है। कितने लोग पास? 8 लोगों के पास, तो कितना होगा? 8 एक कम 8, 8 दूनी 16, 160 एक्स्ट्रा हो गया। अच्छा यहां पर देखो कितना कम है, यहां पर एवरेज से कितना कम है, क्योंकि सर 18 कम है। कितने लोग पास? 5 लोगों के पास, तो 18 पंचे 90 कम हो गया। देखो यहां पर एवरेज से 21 एक्स्ट्रा है 8 लोगों के पास, तो एक सौ, वन सिक्सटी एट एक्स्ट्रा हो गया। यहां पर एवरेज से कितना कम है, 18 कम है, 5 लोग पास, 18 पंचे 90 की कमी हो गई। जो भी है सब में बटेगा। कितने लोग हैं? 8 और 5 13 में बराबर बराबर बांट दो, कितना आएगा? 8 और 16 में से 9 गया, कितना? 7, डिवाइड 13 छंग 78, कितनी बार गया? 6 बार, तो 60 प्लस 6 कितना है? 66 साल, 66 ईयर, 66 ईयर कितना आएगा बेटे? 66 ईयर। कौन सा ऑप्शन है? कहोगे सर बी ऑप्शन है। कौन सा ऑप्शन है? कहोगे सर बी ऑप्शन है। गुरुजी सेवेंथ मार्च मेरा एग्जाम है, लेवल बढ़ तो नहीं जाएगा? बेटे अभी तक तो कोई भी चीज चेंजेस नहीं हुए हैं, सेम जिस लेवल पर चीजें पूछी जा रही है। और मैं आपको बता दूं इतना ज्यादा रिपीटेड चीजें आ रही हैं, तो प्लीज अगर जिसका भी अपकमिंग शिफ्ट में एग्जाम हो रहे हैं, मैं आप सभी लोगों से केवल एक चीज कहूंगा कि जाते वक्त डेली का डेली, मतलब जैसे अगर आपका कल एग्जाम है तो आज के प्रीवियस सारी शिफ्ट्स देख के जाओ। आपको अपने एग्जाम से पहले जितने भी एग्जाम हो चुके हैं इन सभी शिफ्टों का कंप्लीट एनालिसिस देख कर जाओ। नोट्स बना लो बच्चे, सबसे पहले कि स्टैटिक से क्या-क्या आ रहा है, ठीक है, करंट से किस किस टॉपिक से क्वेश्चन आ रहे हैं, तो वो प्रॉपर नोट्स बना लो। अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने बताइए, थर्ड प्रोपोर्शनल क्या होगा? थर्ड प्रोपोर्शनल बेटे यहां पर क्या होगा जल्दी से बताओ। थर्ड प्रोपोर्शनल, जैसे बच्चे मैंने आपसे क्या कहा, ए और बी दो टर्म्स हैं, ए और बी दो टर्म्स हैं, ठीक है, इनका जो मीन प्रोपोर्शनल होता है बेटे वो क्या होता है? मीन प्रोपोर्शनल होता है अंडर रूट ए बी, ध्यान रखना। और थर्ड प्रोपोर्शनल जो होता है बेटे वो बी स्क्वायर अपॉन ए होता है। तो इस पर भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। फोर्थ प्रोपोर्शन क्या होता है वो भी मैं बता दूंगा बाद में। देखो जैसे बच्चे हमें ये ए का काम करेगा, ये ए का काम करेगा और ये बी का काम करेगा।
थर्ड प्रोपोर्शनल क्या हो जाएगा, B square upon A. B की वैल्यू कितनी है पंद्रह, पंद्रह का होल स्क्वायर अपॉन ए की वैल्यू कितनी नौ, तो जाएगा पंद्रह गुणे पंद्रह डिवाइडेड बाई नौ, तीन पचे पंद्रह, तीन त्रिकी नौ, तीन पचे पंद्रह, पचम पच्चीस, ट्वेंटी फाइव। ट्वेंटी फाइव क्या है करेक्ट आंसर है, ट्वेंटी फाइव क्या है करेक्ट आंसर है, ट्वेंटी फाइव क्या है करेक्ट आंसर। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? डन हो गया। अगला क्वेश्चन बच्चों, ये क्वेश्चन आपके सामने आया था, बताइए। दो ट्रेन प्रत्येक की लंबाई 360 मीटर है, एक दूसरे को 18 सेकंड में पार करती, दोनों रेलगाड़ी की चाल का योग ज्ञात किया। अच्छा सोचो, अभी थोड़ी देर पहले जब मैंने क्वेश्चन कराया था बेटे, तो प्रत्येक की लंबाई 200 मीटर थी। यहां पर बेटे प्रत्येक की लंबाई कितनी 360 मीटर है। कोई बड़ी बात नहीं कि कल के शिफ्ट में यहां पर 400 मीटर कर दे और आपसे क्वेश्चन पूछ ले कि प्रत्येक की लंबाई 400 मीटर है। अब बताओ, ठीक है, तो ध्यान से क्वेश्चन लगा के आइएगा, ध्यान से लगाइएगा। देखो ये एक ट्रेन इधर जा रही, ये ट्रेन इधर से आ रही है, इसकी लेंथ कितनी है, इस 360 मीटर लंबी ट्रेन है, इसकी लेंथ कितनी है, 360 मीटर लंबी ट्रेन है। अच्छा, दोनों की टोटल लेंथ कितनी हो गई, सॉरी गाइस, 720 मीटर। एक दूसरे को 18 सेकंड में पार करती रेलगाड़ी की चाल कितनी, स्पीड कितनी आएगी, स्पीड कितनी? आपको पता जब एक ट्रेन दूसरी, स्पीड किसके बराबर होता है, डिस्टेंस अपॉन टाइम के बराबर होता है। स्पीड क्या होगी, आपको पता जब दो ऑब्जेक्ट अपोजिट जाते तो स्पीड क्या होती है, जुड़ जाती है। 360 प्लस 360 कितना होगा, 720 डिवाइडेड बाई समय कितना लग रहा है, 18 सेकंड, 18 चौक बहत्तर यानी 40, क्या आ जाएगा, 18 चौक बहत्तर, 40 मीटर पर सेकंड। अच्छा दोस्तों एक चीज, 40 मीटर पर सेकंड आपका आंसर आ गया, 40 मीटर पर सेकंड बच्चे आपका आंसर आ चुका है। लेकिन कोई बड़ी बात नहीं है कि अगली बार ये मीटर पर सेकंड की जगह किलोमीटर पर आवर में पूछ ले, तब क्या करोगे? देखो याद रखना, अगर x kilo x क्या है, किलोमीटर पर आवर है, तो पांच बटे अट्ठारह से मल्टीप्लाई करके आप इसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करते हैं, और x metre पर सेकंड है तो x को अट्ठारह बटे पांच से मल्टीप्लाई करके किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करते हैं। ये होता है किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करते हैं। ध्यान रखना इस चीज का, ध्यान रखना बेटे इस चीज का, विशेष विशेष ध्यान रखना बेटे इस चीज का, ठीक है। चलो अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, ये क्वेश्चन कम से कम 20 तारीख, 21 तारीख, 22 तारीख, 23 तारीख सब में आया बेटे। ये क्वेश्चन हर एक शिफ्ट में आया बेटे।
हर एक शिफ्ट में बेटे ये क्वेश्चन आया है। एक राशि दस हजार रुपए के अंकित मूल्य पर बीस प्रतिशत की दर पर और फिर दूसरी छूट कितनी है, द एक्स प्रतिशत की छूट के बाद बहत्तर सौ रुपए में बेची गई। एक्स का मान ज्ञात कीजिए, एक्स का मान ज्ञात कीजिए, एक्स का मान ज्ञात कीजिए। चलो देखो क्वेश्चन बच्चे क्या कह रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, दस हजार रुपए की राशि है, कितना है, दस हजार रुपए की राशि है। पहले आप कितने का डिस्काउंट दे रहे हैं, बीस परसेंट का। बीस परसेंट डिस्काउंट देने का मतलब है कि आप अस्सी परसेंट पर बच्चे बेच रहे हैं। बीस परसेंट डिस्काउंट देने का मतलब है कि आप अस्सी परसेंट पर बेटे बेच रहे हैं, ठीक है। देखो जब आप दस परसेंट का डिस्काउंट देते हो तो सौ माइनस दस नब्बे परसेंट लिखते हो। जब आप बीस परसेंट का डिस्काउंट देते हो तो सौ माइनस बीस अस्सी परसेंट लिखते हो। जब आप तीस परसेंट का डिस्काउंट देते हो तो सौ माइनस तीस सत्तर परसेंट लिखते हो। और जब आप एक्स परसेंट का डिस्काउंट दोगे तो ये जाएगा सौ माइनस का एक्स बटे सौ, और वैल्यू किसके बराबर हो गई, बहत्तर सौ के बराबर हो गई, ठीक है। सॉल्व करते हैं, एक जीरो एक जीरो एक जीरो एक जीरो जीरो कैंसिल कर दो, आठ नेम बहत्तर नब्बे, तो सौ माइनस का एक्स बराबर कितना होगा नब्बे, तो एक्स बराबर कितना होगा दस प्रतिशत। तो अगला डिस्काउंट बेटे आपका दस प्रतिशत का है, अगला डिस्काउंट बेटे आपका दस प्रतिशत का है, ठीक है, ठीक है, हाँ बिल्कुल चूरन क्वेश्चन है, ठीक है, हम्म, लेकिन एग्जाम में आप कर लेना, ये चूरन हो टॉफी हो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, ठीक है, चूरन हो टॉफी हो चॉकलेट हो बिस्किट हो, जो क्वेश्चन हो इसको जो नाम देना दे दो, लेकिन पेपर में गलत कर दे तो समझ लेना, दौड़ा के मारेंगे, ठीक है। चलो चलिए क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक दुकानदार एक वस्तु को पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचता है और बीस परसेंट कम वजन का प्रयोग करता है, तो वास्तविक लाभ का प्रतिशत ज्ञात कीजिए, वास्तविक लाभ का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। यार आप लोग लाइक शेयर नहीं कर रहे हैं यार, सारे बच्चे जितने भी लोग लाइव हैं जरा एक बार लाइक और शेयर तो करो जल्दी से, जितने भी लोग लाइव हैं सारे बच्चे एक बार सेशन को लाइक और शेयर करेंगे। चलिए जल्दी से, हाँ चलो देखो, पहले आप कितने पर बेच रहे थे, कहोगे सर गुरुजी पहले हम बेच रहे थे पंद्रह परसेंट के लाभ पर। दो तरीके से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हैं। पहला, पहला चीज क्या है कि देखो पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचने का मतलब है कि सौ रुपए की चीज है और पंद्रह परसेंट लाभ पर बेच रहे हैं, एक सौ पंद्रह परसेंट पर बेटे आप बेच रहे हैं, ठीक है। फिर आप बीस परसेंट कम वजन का प्रयोग करते हैं, मतलब पैसा बीस परसेंट मतलब आपको देना चाहिए था पूरा सौ ग्राम, 100 ग्राम देना चाहिए था लेकिन दे कितना रहे हो 80 ग्राम। पैसा पूरे 100 ग्राम का ले रहे हो लेकिन दे कितना रहे हो 80 ग्राम। पैसा पूरे 100 ग्राम का ले रहे हो, दे कितना रहे हो 80 ग्राम, यानी 80 रुपए की चीज है और आप 100 रुपए में बेच रहे हैं। कैलकुलेट कर लो, ये 100 इससे कैंसिल, तो कुल मिलाकर अभी चाहें तो आप कैंसिल कर सकते हैं, लेकिन आप देखो 80 रुपए की चीज है 115 रुपए में बेच रहे हैं, कितने का प्रॉफिट है? पांच ग्यारह में से आठ पैंतीस का प्रॉफिट है, कितने पर? 80 पर। तो बताओ 100 पर कितना होगा? बीस पंचे सौ, बीस चौको अस्सी, पचम पच्चीस, देखो पचम पच्चीस यानी पांच, पचम पच्चीस यानी पांच, कैरी कितना होगा दो, पांच तेई पंद्रह और दो कितना सत्रह, one seventy five divided by चार, चार चौको सोलह, एक बचा पंद्रह हो गया, चार तेई बारह, तीन बटे चार का मतलब पॉइंट सेवन फाइव और आ गया बेटे, forty three point seven five. C option क्या है करेक्ट आंसर। लेकिन फिर एक चीज आती, क्या सर, क्या सर, क्या हम इसी तरीके से क्वेश्चन कर सकते हैं? अगर बाई चांस कोई बच्चा कंफ्यूज है कि सर इससे तो नहीं हो पाएगा, तो मैं आपको एक चीज और बताता हूं। देखो मान लो कोई चीज सौ रुपए की सौ ग्राम है, कोई भी चीज है सौ रुपए की बेटे सौ ग्राम है, सौ रुपए की सौ ग्राम है। अब सुनो, आप सौ रुपए की चीज है पंद्रह परसेंट के लाभ पर यानी एक सौ पंद्रह रुपए पे बेचते हैं। मान लो कोई चीज सौ रुपए की है, पंद्रह परसेंट के लाभ पर बेच रहे हैं, एक सौ पंद्रह परसेंट पर बेच रहे हैं, ठीक है, एक सौ पंद्रह परसेंट पर बेच रहे हैं। लेकिन हुआ क्या, आपको देना चाहिए था सौ ग्राम, लेकिन आपने दिया कितना, केवल सौ ग्राम की जगह बीस परसेंट कम तोल दिया, अस्सी ग्राम दे दिया। यानी फाइनली आप अस्सी रुपए की चीज है एक सौ पंद्रह रुपए में बेच रहे हैं। कितना आसान है, कितने का प्रॉफिट है, थर्टी फाइव का प्रॉफिट अस्सी पर, सौ पर कितना होगा कैलकुलेट कर लो, अभी कैलकुलेट करा है मैंने, कितना आएगा forty three point seven five percent. आप इस तरीके से क्वेश्चन को कर सकते हो, आप इस तरीके से क्वेश्चन को कर सकते हो। बोलो क्लियर कि नहीं क्लियर? ठीक है, ठीक है, चलो हो गया, हो गया, हो गया, चलो वेरी गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बच्चों ये आपके एग्जाम में आया था। अच्छा यहां पर क्या था कि दोनों साल रेट अलग-अलग थी, बोथ दोनों ही जगह बच्चे उसने रेट अलग-अलग दी थी, ठीक है, दोनों ही साल बच्चे आपकी नेट कहते दोनों ही वर्ष क्या बच्चे रेट अलग-अलग थी। अब क्वेश्चन कैसे करोगे, ध्यान से देखो। क्वेश्चन कह रहा है कि बाईस हजार पांच सौ रुपए पर दो वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। पहले वर्ष के लिए जो ब्याज की दर है वो दस प्रतिशत है, पहले साल के लिए जो ब्याज की दर है बेटे दस प्रतिशत है। दस प्रतिशत का मतलब होता है एक बटे दस।
और दूसरे साल के लिए बच्चे जो रेट है वो कितना है, बीस प्रतिशत है, यानी एक बटे पांच, एक बटे पांच, ठीक है। प्रिंसिपल वैल्यू कितनी है, बाईस हजार पांच सौ रुपए। प्रिंसिपल वैल्यू कितना है, बाईस हजार पांच सौ रुपए। अब आप दो साल बना लो, first year and second year. First year कितना मिलेगा, एक बटे दस यानी बाईस सौ पचास रुपए, दस परसेंट। सेकेंड ईयर कितना मिलेगा, पांच परसेंट, कितना होगा, पांच परसेंट यानी एक बटे बीस। कितना आएगा बच्चे, बीस का डिवाइड कर दो जीरो, हाँ दो से कैंसिल, दो कितना आएगा बच्चे जल्दी से बताओ। दूसरे साल कितना होगा, बीस परसेंट यानी एक बट बीस परसेंट यानी कितना हो गया, एक बटे पांच। एक बटे पांच का डिवाइड कर दो कितनी बार गया, पांच चौको बीस, दो बचा पच्चीस, दो बचा कितना होगा पच्चीस, पचम पच्चीस यानी पैंतालीस सौ रुपए। पहले साल कितना मिलेगा, बाईस सौ। पहले साल मिलेगा बेटे दस परसेंट यानी ये, ओहो कंफ्यूजन हो रहा है ना आपको, ये पांच परसेंट नहीं वो एक बटे पांच होगा, बीस परसेंट निकालना है। देखो पहले साल कितना मिलेगा, एक दस परसेंट यानी एक बटे दस, बाईस सौ पचास। दूसरे साल कितना मिलेगा, बीस परसेंट यानी एक बटे पांच यानी पैंतालीस सौ। अब यहां पर क्या होता है, जब दूसरे साल जाते हैं तो पहले साल के ब्याज पर ब्याज मिलता है और ये पैसा आपको दूसरे साल मिलता है, तो यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट दूसरे साल की होती है, ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना। दो बीस परसेंट यानी एक बटे पांच कितना होगा, पांच चौको बीस, पांच चौको बीस, दो बचा पच्चीस हो गया, पचम कितने, पचम पच्चीस, साढ़े चार सौ रुपए। तो कितना हो जाएगा, ऐड करके बताओ कितना आ रहा है, जल्दी से बताओ कितना आ रहा है, ऐड करो कितना आ रहा है। कहोगे सर बहत्तर सौ रुपए, बिल्कुल करेक्ट है। कितना आएगा, बहत्तर सौ रुपए। कुछ गलत लिख दिया क्या? पांच से डिवाइड करो, पांच दून पांच चौको बीस, दो बचा पच्चीस हो गया, पचम पच्चीस, साढ़े चार सौ। करेक्ट तो है, करेक्ट तो है बेटे, करेक्ट तो है। हम्म चलो अगला क्वेश्चन बच्चों आपके सामने, बताइए क्या होगा इस क्वेश्चन का आंसर। एक मिठाई विक्रेता, एक मिठाई विक्रेता विक्रेता दस परसेंट लाभ पर मिठाई बेचता है, लेकिन एक किलोग्राम के बजाय 800 ग्राम का प्रयोग करता, लाभ का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। एक किलोग्राम के बजाय 800 ग्राम का प्रयोग करता, लाभ का प्रतिशत ज्ञात कीजिए। देखो देखो दस परसेंट के लाभ पर बेचता ना बेटे, दस प्रतिशत के लाभ पर बेचने का मतलब है एक बटे दस, दस परसेंट का मतलब होता है एक बटे दस, दस रुपए की चीज है और ग्यारह रुपए में बेटे वो बेच देता है। अच्छी बात है। एक किलोग्राम के स्थान पर आठ सौ ग्राम का प्रयोग करता है, मतलब उसे देना चाहिए था पूरा एक किलोग्राम यानी एक हजार ग्राम देना चाहिए था, एक हजार ग्राम, लेकिन दे कितना रहा है आठ सौ ग्राम। देना चाहिए था एक हजार ग्राम लेकिन दे कितना रहा है आठ सौ ग्राम, यानी पैसा पूरे हजार ग्राम का ले रहा, दे कितना रहा आठ सौ ग्राम, यानी आठ सौ रुपए की चीज है हजार रुपए में आपको बेची जा रही है। ये होता बेटे, कैलकुलेट कर लो, एक दो तीन, एक दो तीन, फाइनली आठ रुपए की चीज आपने ग्यारह रुपए में बेची है। कितने का प्रॉफिट है? तीन का प्रॉफिट है आठ पर। तो प्रॉफिट बेटे कितने का है? कहोगे सर प्रॉफिट बेटे कितने का है? तीन का। कितने पे? आठ पर। तो बताओ सौ पर कितना होगा? तीन बटे आठ का मतलब होता है साढ़े सैंतीस परसेंट। हम्म, हो गया, क्लियर है? चलिए वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, इसका आंसर करो। बारह, दस मीटर लंबे, दस मीटर लंबे, आठ मीटर चौड़े और छह मीटर ऊंचे कमरे में रखे जा सकने वाली बड़ी से बड़ी छड़ की लंबाई कितनी है? तो बड़ी से बड़ी छड़ की लंबाई का मतलब होता है डायगोनल। देखो लंबाई कितनी है बेटे, लंबाई बच्चे आपको दी गई दस मीटर, चौड़ाई कितनी है बच्चे आठ मीटर, ऊंचाई कितनी है बेटे छह मीटर, ये आपको दिया गया है। तो डायगोनल क्या होगा? Under root L square plus B square plus H square, ये होता है अंडर रूट। एल कितना है? दस का स्क्वायर कितना? सौ, आठ का स्क्वायर चौसठ, छह का स्क्वायर छत्तीस, छत्तीस प्लस चौसठ कितना हो गया सौ, सौ प्लस सौ कितना हो गया दो सौ। क्या मैं दो सौ को दो सौ को दो गुणे सौ लिख सकता हूं? बिल्कुल। सौ बाहर आ कितना देगा? दस root two metre, ten root two metre, ten root two metre. इतनी लंबी छड़ आप रख सकते हैं, टेन रूट टू मीटर लंबी छड़ बेटे आप इसमें रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन, आकाश अपनी आय का सत्तर परसेंट खर्च करता है, उसकी आय में पच्चीस परसेंट की वृद्धि हुई, व्यय में दस परसेंट की वृद्धि हुई, तो बचत में कितने परसेंट की वृद्धि होगी? बचत में, बचत में कितने परसेंट की वृद्धि होगी? देखो आप सबको पता है कि income minus expense is equal to क्या हो जाएगा? सेविंग।
इनकम माइनस एक्सपेंस किसके बराबर होगा? सेविंग के बराबर होगा। मान लो इनकम कितनी है? सौ रुपए। एक व्यक्ति अपनी इनकम का सत्तर परसेंट खर्च कर दे, सत्तर रुपए आपने खर्च कर दिए, बचे कितने? तीस रुपए। इनकम कितनी है? सौ रुपए है और सत्तर रुपए बेटे आपने खर्च कर दिए तो तीस रुपए बेटे आपके पास बचे। इनकम में पच्चीस परसेंट की वृद्धि हो गई, इनकम में पच्चीस परसेंट की वृद्धि हो गई, यानी इनकम बढ़कर हो गई एक सौ पच्चीस। अब आगे देखो, अगर मैं एक्सपेंस की बात करता हूं, व्यय में दस परसेंट की वृद्धि हो रही है, व्यय में दस परसेंट की, सत्तर था दस परसेंट बढ़ गया, सत्तर था दस परसेंट बढ़ गया, तो सत्तर का दस परसेंट होता सात, सात बढ़ गया यानी सेवेंटी सेवन हो गया। भाई सत्तर था दस परसेंट बढ़ गया, सेवेंटी सेवन हो गया। एक सौ पच्चीस रुपए कमाए, सेवेंटी सेवन खर्च गए, पंद्रह में से सात गया कितना है? आठ। देखो पंद्रह में से सात गया कितना है? आठ, और ग्यारह में से सात गया कितना है? चार, अड़तालीस। यानी सेविंग कितनी हो गई बेटे? सेविंग बच्चे तीस से बढ़कर अड़तालीस हो गई है। सेविंग तीस से बढ़कर अड़तालीस हो रही है, यानी कितने का इंक्रीज? अट्ठारह का इंक्रीज। कितने पर? तीस पर। तीन छंग अठारह, साठ परसेंट, साठ परसेंट बेटे, साठ परसेंट। चलो अगला क्वेश्चन, ये क्वेश्चन कई बार आया है, एक दो बार नहीं, कई कई बार बेटे आपसे पूछा गया। क्वेश्चन क्या पूछा गया है? एक निश्चित राशि पर दो साल के लिए नौ प्रतिशत, नौ प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज का अंतर 162 है, तो मूलधन ज्ञात कीजिए, मूलधन ज्ञात कीजिए। अक्षय मैथ्स गुरु नाम है मेरे टेलीग्राम का। चलिए, दो साल के सीआई साई का अंतर बेटे क्या होता है बताओ? दो साल के सीआई और एसआई का अंतर बेटे क्या होता है जल्दी से बताओ। दो साल के सीआई और एसआई का अंतर क्या होता है बेटे जल्दी से बताओ, क्या होता है जल्दी से बताओ। कहोगे सर ये हो जाएगा P R square upon hundred का होल स्क्वायर, ये होता है बेटे P R square upon hundred का होल स्क्वायर, ये होता है बेटे। तो दो साल के सीआई साई का अंतर कितना? वन सिक्सटी टू रुपीज है। प्रिंसिपल वैल्यू बेटे आपको निकालनी है, रेट कितनी है बेटे, रेट कितना दिया नौ, नौ का स्क्वायर कर दो कितना है इक्यासी, डिवाइडेड बाई दस, सौ का स्क्वायर करेंगे तो दस हजार आ जाएगा। कैंसिल कर दो कितनी बार गया, दो बार गया, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो प्रिंसिपल वैल्यू कितने की बीस हजार। तो ये रट के जाना, ये रट के जाना बेटे, ठीक है। ये कॉन्सेप्ट आपके पास कंठस्थ होना चाहिए, ये पूर्णतया कंठस्थ होना चाहिए आपके पास, ठीक है।
चलो तो इतना क्लियर हो गया। जितने भी लोग बच्चे यहाँ पर लाइव हैं, एक लोग जल्दी से बताएं यस सर क्लियर, जल्दी से बताओ यस सर क्लियर, जल्दी से बताओ यस सर क्लियर। और क्लास अच्छी लग रही तो लाइक और शेयर भी करते हुए चलो। चलो अच्छा, अब सुनो जरा ध्यान से, मैं कुछ बातें आपसे डिस्कस करना चाहता हूँ जितने भी लोग यहाँ पर लाइव हैं। देखो आप सभी को पता है कि यहाँ पर बच्चे जितने भी लोग मेरे से मैथ्स पढ़ना चाहते हैं, आप यहाँ पर जाएं, सर्च करें अड्डा twenty four seven dot com. GD में किस नंबर पे क्या मिलेगा वो भी मैं आपके ऊपर एक पर्सनल वीडियो, अभी एक वीडियो बनाऊंगा कि कहाँ पर आप कि, किस पोस्ट कितने नंबर पे क्या क्या मिल सकता है आपको। यहाँ पर ऑल कोर्सेज पे आके एसएससी पर आके आप सीजीएल पे आ जाएं। जैसे बेटे आप सीजीएल पे आएंगे तो बच्चों जरा यहाँ पर देखो, व्यू ऑल पे चले जाओ, चाहे सीजीएल पे आ जाओ चाहे सीएचएसएल। ये बच्चे मेरा पार्थ बैच है, ये मेरा पार्थ बैच है जिसमें सबसे ज्यादा बच्चे इस वक्त इनरोल करा रहे हैं। इस वक्त का मतलब एक तरीके से कहें कि ट्रेंडिंग बैच में से एक है। Six eight sixty seven rupees बेटे इसका प्राइस है, वाई वन सेवन जीरो इसका कूपन कोड है, अप्लाई कर दो। कितना आएगा? सेवन नाइनटी सेवन। ऐप पे जाओगे कॉइन लगाओगे तो प्राइस और कम हो जाएगा। मैं अभी भी कह रहा हूं ऐप पे जाके कॉइन लगाओगे तो प्राइस और कम हो जाएगा, ठीक है। तो जितने लोगों ने नहीं ज्वाइन किया जल्दी से ज्वाइन कर लें। कहां से ज्वाइन करेंगे? इसको ज्वाइन करने के लिए आप सभी को अड्डा twenty four seven dot com, मैं आप सभी लोगों से कहना चाहता हूं जितने भी बच्चे तैयारी कर रहे हैं आप सभी लोग अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम या ऐप पर विजिट करके वाई वन सेवन जीरो कोड के साथ जाकर इससे जुड़ जाएं। ये प्राइस और कम हो जाएगा। सिक्स मंथ्स की वैलिडिटी है। ये पहला ऐसा बैच है जिसमें इतना बड़ा बैच है जिसमें लगभग लगभग डेढ़ सौ घंटे मैथ पढ़ाई जाएगी, ये मेरा वादा है। अगर डेढ़ सौ से कम लेक्चर हो तो मुझे बताइएगा। ये एक सौ बीस लिखा भूल जाओ, डेढ़ सौ लेक्चर से कम लेक्चर हो तो बच्चे आप मुझसे कहिएगा कि सर इसमें डेढ़ सौ लेक्चर से कम है, ठीक है। मैं आपसे फिर कह रहा हूं कि ध्यान से इस बैच से जुड़ जाइए। ये बैच आपके सिलेक्शन में सबसे बड़ी भूमिका निभाएगा। अर्थमेटिक एडवांस पूरा पढ़ा रहा हूं, ये एसएससी प्लस रेलवे दोनों के लिए है, एसएससी प्लस रेलवे दोनों के लिए है बेटे, ठीक है। चलो और दोस्तों क्या करेंगे, देखो ये तो हो गई बात, ठीक है। देखो बच्चों आप सभी को पता है कि इस वक्त हमारे पास सारे एग्जाम्स लाइन अप हैं। चाहे एसएससी की बात करें तो एसएससी का भी कैलेंडर है, रेलवे की बात करें तो रेलवे का भी कैलेंडर है। आप सीजीएल के लिए पढ़ना चाहते हो, आप सीजीएल का महापैक लोगे, वाई वन सेवन जीरो कोड है। सीएचएसएल बेटे आपका आने वाला है, सीएचएसएल के लिए सीएचएसएल का महापैक लेंगे। एमटीएस आने वाला है, आप एमटीएस के लिए एमटीएस का महापैक लेंगे। इन सभी पे वाई वन सेवन जीरो कोड का ही प्रयोग करना है जिससे कि आपको डिस्काउंट मिल सके। अगला, हम्म अब जरा ध्यान से देखो, अब दोस्तों यहीं पर देखो, अगर आप जीडी के लिए, आपको पता अगस्त में दोबारा जीडी आएगा तो जीडी के लिए जीडी का महापैक, दिल्ली पुलिस के लिए दिल्ली पुलिस और स्टेनो के लिए स्टेनो का महापैक है। इन सभी पर बेटे वाई वन सेवन जीरो कोड का प्रयोग करना है। लेकिन मैं आपको पर्सनली रिकमेंड करूंगा कि आप एसएससी महापैक लो। बत्तीस सौ उनचास रुपए बेटे इसका प्राइस है, वाई वन सेवन जीरो इसका कूपन कोड है, अप्लाई कर दो, अप्लाई कर दो। कितना आएगा? Twenty nine hundred eighty nine rupees में बेटे ये आपका हो जाएगा एसएससी महापैक, मात्र twenty nine hundred eighty nine rupees में। बल्कि ऐप पे जाओगे, कॉइन लगाओगे तो प्राइस और कम हो जाएगा। तो जितने लोगों ने नहीं ज्वाइन कर रखा आप जल्दी से ज्वाइन कर लें। इसके अंदर पूरा एसएससी एग्जाम्स कवर है, सारे एसएससी एग्जाम्स कवर है, है कि नहीं है? आप देख पा रहे होंगे बच्चे। ये इसको ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, आप सभी को अड्डा twenty four seven dot com या बच्चों अड्डा के ऐप पर विजिट करके, और एक वादा है आपसे, जितने भी बच्चे एसएससी महापैक लेते हैं वाई वन सेवन जीरो कोड के साथ, मैं उनको अपना पार्थ बैच दूंगा। जैसे ही वाई वन सेवन जीरो कोड लगाओगे आपका इनरोलमेंट मेरे पास आएगा, ये प्राइस और कम हो जाएगा। बारह महीने की वैलिडिटी है और पार्थ बैच मैं इस पे एक्टिव करवा दूंगा आपका, मैं एक्टिव कर दूंगा खुद ही, ठीक है। तो जितने लोग वाई वन सेवन जीरो कोड के साथ एसएससी महापैक को जाके ज्वाइन करते हैं उन सभी को पार्थ बैच बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलेगा, ये मेरा कमिटमेंट है आपको, ठीक है। चलिए यहाँ पर बच्चे आपको दो हज़ार प्लस घंटे की लाइव क्लासेस हैं, छह हज़ार प्लस टेस्ट सीरीज है, दो हज़ार प्लस ई बुक है और नौ हज़ार प्लस वीडियो कोर्सेज, इतना कंटेंट है। कूपन कोड गलत मत लगाना, कूपन कोड लगेगा वाई वन सेवन जीरो। बेनिफिट मैंने आपको बता रखे हैं, ठीक है। वाई वन सेवन जीरो कोड का प्रयोग करोगे सो that आपको ये बेनिफिट मिलेगा, ठीक है। चलिए सावधान रहें, हम्म, गलत कूपन कोड मत लगाएं। और दोस्तों एज it is अगर आप रेलवे एग्जाम की देखो, आपको पता है हमारे पास एएलपी की वैकेंसी है, उनतीस फरवरी से हमारा एएलपी का बैच आ रहा है, आप एएलपी के लिए एलपी का बैच, एलपी का बैच लेंगे। आरपीएफ के लिए भी उनतीस तारीख से हमारा आरपीएफ का बैच आ रहा है। मैं आपको पर्सनली रिकमेंड करूंगा आप रेलवे महापैक लो। रेलवे महापैक का बेनिफिट क्या है, इसमें एएलपी की भी क्लासेस मिलेंगी और आरपीएफ की क्लासेस मिलेंगी, ग्रुप डी की क्लासेस मिलेंगी, एनटीपीसी क्लासेस मिलेंगी। उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए बेटे इसका प्राइस है, वाई वन सेवन जीरो इसका कूपन कोड है, अप्लाई कर दो। मात्र अट्ठारह सौ उनतालीस रुपए में ये रेलवे महापैक आपका हो जाएगा। इसके अंदर पूरा रेलवे कवर है with live classes, test series और ई बुक्स के साथ। और एक वादा कि अगर आप इसको ज्वाइन करते हैं अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम या बच्चों अड्डा के ऐप पर विजिट करके और कूपन कोड लगाते वाई वन सेवन जीरो, तो आपको पार्थ बैच इसमें भी मैं आपको फ्री करा दूंगा, क्योंकि वो पार्थ बैच जो है वो एसएससी प्लस रेलवे का है। ये प्राइस और कम हो जाएगा, बारह महीने की वैलिडिटी है, ट्वेल्व मंथ्स की बच्चे इसकी वैलिडिटी है, तो जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। ट्वेल्व मंथ्स की बच्चे इसकी वैलिडिटी है। कोई भी डाउट है यहाँ पर बच्चे आप देख सकते हैं पाँच सौ प्लस घंटे की लाइव क्लासेस हैं।
तेरह सौ प्लस टेस्ट सीरीज है, चार सौ प्लस, चार सौ प्लस क्या है बच्चे, ई बुक हैं, और चार हजार प्लस वीडियो कोर्सेज हैं। कूपन कोड लगा लोगे वाई एक सौ सत्तर तो आपको मेरा पार्थ बैच भी फ्री मिलेगा। मेरा पार्थ बैच बच्चे आपको इसमें फ्री मिलेगा, ठीक है। चलो और बताओ, कोई डाउट? और भी कोई डाउट है? एज इट इज। अच्छा एक चीज नई आपके लिए इंट्रोड्यूस की हम लोगों ने। देखो आपको क्या करना है, आप एसएससी के लिए एसएससी का महापैक, रेलवे के लिए रेलवे का महापैक, ये एक पहला महापैक हम लेकर आए जो एसएससी प्लस रेलवे महापैक है। देखो forty three hundred forty seven rupees, forty three hundred forty seven rupees बेटे इसका प्राइस है। Y one seven zero code लगा लो, तीन हजार नौ सौ उनतालीस रुपए में बेटे ये आपका हो जाएगा। ये पहला ऐसा महापैक है जिसमें एसएससी पूरा, रेलवे पूरा कंप्लीट कराया गया। एसएससी पूरा है और रेलवे भी पूरा कंप्लीट कराया गया, ध्यान से देख सकते हैं, ठीक है। ये एसएससी, ये पहली बार हम लोगों ने कुछ आप लोगों के लिए इनिशिएट किया है। इसका रीजन क्या है, यहाँ पर पूरा का पूरा एसएससी और पूरा का पूरा रेलवे आपको कंप्लीट कराएंगे, ठीक है। ये प्राइस और कम हो जाएगा, ये बारह ट्वेल्व मंथ्स के लिए बच्चे वैलिड भी रहेगा, ट्वेल्व मंथ्स के लिए। वाई वन सेवन जीरो बेटे इसका कूपन कोड है, ठीक है। कहां से ज्वाइन करना है, हाँ कहां से ज्वाइन करेंगे मैंने आपको बता रखा है। आपको सिंपली अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन डॉट कॉम या बच्चों अड्डा का ऐप, दोनों में कहीं पर भी विजिट करके वाई वन सेवन जीरो कोड लगा लेना। इसका बेनिफिट ये है कि यहां पर बच्चे पूरा एसएससी, पूरा एसएससी, पूरा रेलवे पूरा एक साथ कवर करेंगे, चाहे एसएससी हो चाहे रेलवे, सब कुछ एक साथ कवर करेंगे। पार्थ बैच भी फ्री दूंगा, पच्चीस सौ घंटे की लाइव क्लासेस, पच्चीस सौ प्लस रहेंगी, छह हजार प्लस टेस्ट सीरीज हैं, ठीक है, दो हजार प्लस ई बुक हैं और दो हजार प्लस वीडियो कोर्सेज हैं। वाई वन सेवन जीरो इसका कूपन कोड है, लगा लोगे तो पार्थ बैच फ्री मिलेगा आपको इसमें, ठीक है। चलिए तो आज के लिए बच्चे हम यहीं रखते हैं, कल आगे कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलिए बताइए, और आ, आज की डेट पर अगर आप कोई भी पॉकेट बुक लेना चाहते हैं तो Y one seven zero S code लगाकर आप पॉकेट बुक भी ले सकते हैं। तो डेली मेरी रेगुलर, मेरी जो रेगुलर क्लास है बच्चे वो हो रही है क्या बजे, डेली हम सात बजे आपसे जुड़ते हैं। तो आप सभी लोगों से कहूँगा इसकी पीडीएफ मैं आपको अभी थोड़ी देर में डाल दूंगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। प्लस सभी बच्चे अच्छे से रिवाइज करिए, पेपर बहुत ज़्यादा रिपीटेड आ रहा है, ठीक है। चलिए थैंक यू, जय हिंद दोस्तों, पढ़ते रहो, सेफ रहो, एंड ऑल द बेस्ट जिनका नेक्स्ट शिफ्ट में एग्जाम है, ठीक है। चलिए थैंक यू, जय हिंद दोस्तों।